नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत अभिनंदन। हाथ में हमारे एक्यूप्रेशर के पॉइंट्स होते हैं। अगर हम हाथ का एक्यूप्रेशर पॉइंट्स को प्रेस करेंगे तो हमारा हार्ट अच्छा होता है, लीवर, किडनी, पेंक्रियाज अच्छे होते हैं। मतलब हाथ में एक्यूप्रेशर पॉइंट हमारे हार्ट से जुड़ा हुआ है। जिस प्रकार से हम अगर फैन चालू करना होता है तो स्विच को चालू करते हैं तो फैन चालू हो जाता है। मतलब हमारी बॉडी एक जगह से दूसरी जगह तक जुड़ी हुई है। जैसे अगर हमारे नाभि की मैं बात करूं, अगर नाभि में हम तेल का उपयोग करते हैं, nabhi me tel लगाते हैं, तो उससे हमें कितने प्रकार का स्वास्थ्य मिलता है, आज इसकी पूरी जानकारी मैं आप लोगों को दोस्तों बताने वाला हूं। और ये नाभि भरण की प्रक्रिया क्या होती है, हम इसको विस्तार से समझेंगे, ईच एंड एवरीथिंग। तो सबसे पहले हम नाभि को समझ लेते हैं। प्लीज मेरा रिक्वेस्ट है कि pankaj shukla को आप फॉलो जरूर कर लें, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, क्योंकि आज मैं दोस्तों आप लोगों को बहुत सारा ज्ञान देने वाला हूं और इसी प्रकार का ज्ञान हमारे साथ आप जुड़ कर लेते रहें और लोगों को समाज में स्प्रेड करना है। तो नाभि हमारा मणिपुर चक्र है। नाभि को मणिपुर चक्र कहा जाता है। नाभि से 72,000 नाड़ियां निकली हुई है। मां के पेट में भी एक व्यक्ति, एक बच्चा नाभि से जुड़ा होता है। तो नाभि से हमारे शरीर के 72,000 नाड़ियां जुड़ी हुई हैं। अगर नाभि में कोई हलचल होती है तो उसका असर पूरे के पूरे शरीर पर होता है। तो नाभि में अगर हम तेल का उपयोग करते हैं और कैसे करते हैं और किस समय करते हैं तो उसके अलग अलग असर होते हैं, अलग अलग फायदे होते हैं। आज हम इसको विस्तार से यहां पर समझेंगे। पहले बहुत ध्यान से समझना है दोस्तों कि नाभि की अगर तेल से हल्के हाथों से पहले तो मसाज की जाए। अगर आप तेल लेते हैं सरसों का तेल, उससे नाभि को क्लॉकवाइज इसको 15 से 20-30 बार और एंटी क्लॉकवाइज 15 से 20-30 बार अगर नाभि को मसाज करते हैं तो इससे आपके शरीर की सारी नसनाड़ियां खुल जाती हैं, ओपन हो जाती हैं, आपके शरीर के जितने ग्लैंड्स हैं वो एक्टिवेट होना शुरू हो जाते हैं। चूंकि नाभि से ही हमारा पूरा का पूरा पाचन तंत्र जुड़ा हुआ है, जठराग्नि जुड़ी हुई है, हमारे पेट में अग्नि होती है और वही अग्नि, वही जो जठराग्नि है, वही हमारे खाने को डाइल्यूट करती है, डाइजेस्ट करती है। दो बातें दोस्तों यहां पर समझना जरूरी है। कुछ लोगों का खाना हजम होता है, कुछ लोगों का खाना सड़ता है। हमें पता कैसे चलेगा कि खाना हजम हो रहा है कि सड़ रहा है? जिसको खाना खाने के बाद बहुत ज्यादा सुस्ती लगती है, उबासी आती है, बहुत कच्ची डकार आती है, बहुत एसिड गले में आता है, तो समझ लो आपका खाना हजम नहीं हो रहा है, खाना सड़ना शुरू हो गया है। जिसका खाना डाइजेस्ट हो जाएगा उसको खाना खाने के बाद ऊर्जा महसूस होगी और बिल्कुल हल्का रिलैक्स महसूस होगा, कोई भी इस प्रकार की एसिड गले में नहीं आएगी। तो अगर नाभि को आप मसाज करना शुरू करेंगे, नाभि के चारों तरफ और nabhi me tel लगाकर उसको क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज मसाज करेंगे, इससे हमारा पाचन तंत्र बहुत अच्छा होगा, जठराग्नि प्रज्वलित होना शुरू हो जाएगी, जिससे डाइजेस्टिव सिस्टम आपका बहुत ही पावरफुल रहेगा। जो भी खाया पिया रहेगा दोस्तों वो सब कुछ आपका पच जाएगा और आप देखेंगे कि आपके जीवन में चमत्कार हो गया है। और ये कितना आसान है करना कि आप घर में बैठे बैठे सीधा नाभि को मालिश कर रहे हैं क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। इसमें दूसरी प्रक्रिया है दोस्तों कि रात को सोते समय अगर सरसों का तेल आप नाभि में भर लेते हैं, उसमें 15-20 बूंद अगर नाभि का तेल सरसों का तेल नाभि में अगर डालकर आप रख लेते हैं और उसको आराम से पहले लेटे रहो, सीधा लेटकर उसमें डाला रहने दो। इससे जिनके होठ फटते हैं, होठों का फटना बंद हो जाएगा। इससे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत अच्छा हो जाएगा। इससे शरीर की जितनी नस नाड़ियां उनको शक्ति मिलती है, पावर मिलता है। तो ये एक क्रिया आप लोगों को दोस्तों अवश्य करना है। अगर बादाम का तेल आप डालकर रखते हैं नाभि में तो इससे ब्रेन एक्टिवेशन बहुत अच्छा होता है, आपकी याददाश्त बहुत अच्छे से काम करती है। तो नाभि में सरसों का तेल, नारियल का तेल या बादाम का तेल आप उपयोग कर सकते हैं। तो नाभि से दोस्तों पूरा शरीर हमारा जुड़ा हुआ है, इसलिए nabhi me tel का उपयोग करना हमारे जीवन को बदलने जैसा है। और इससे मणिपुर चक्र की जागृति हुई होती है। मणिपुर चक्र में हमारा पूरा का पूरा मेटाबॉलिज्म सिस्टम आ रहा है, इसमें आपका कार्टिसोल आ जाता है। जिनको बहुत ज्यादा टेंशन रहता है, डिप्रेशन रहता है, बहुत निगेटिव थॉट्स बार बार दिमाग में आते रहते हैं और हमारे थॉट्स हमें इतना हद तक परेशान कर देते हैं, कुछ लोग सुसाइड तक प्लान करने लगते हैं। तो इस बात को बहुत गंभीरता से दोस्तों समझने की आवश्यकता है कि अगर नाभि में आप तेल का उपयोग करते हैं या नाभि की मसाज अगर आप कंटिन्यू रखते हैं, इससे आपका कार्टिसोल एक्टिव होगा और आप टेंशन और डिप्रेशन और नकारात्मक विचारों से बच जाएंगे। तो मणिपुर चक्र जगाने के जितने फायदे दोस्तों मिलते हैं, इससे मणिपुर चक्र भी जागृत होता है और नाभि चक्र जागृत होता है। इससे सुषुम्ना नाड़ी भी आपकी एक्टिवेट होती है। ये इड़ा नाड़ी है, ये पिंगला नाड़ी है और सुषुम्ना नाड़ी नाभि से चलती है, उसे सुषुम्ना नाड़ी कहते हैं। तो जब हम नाभि में तेल का उपयोग करेंगे तो इससे आपकी सुषुम्ना नाड़ी भी एक्टिवेट हो जाती है, मतलब आपकी श्वसन क्रिया बहुत अच्छी होगी। सुषुम्ना एक्टिवेट होने से आपके सांस लेने की तंत्र बहुत अच्छी हो जाता है और नाभि जागृत करने से आपके शरीर में अग्नि प्रज्वलित होती है। अग्नि हमारे शरीर के जितने मेटाबॉलिज्म सिस्टम है इनको बढ़िया करने का काम करती है, जो विषाक्त तत्व हैं उन्हें बाहर निकालने का काम करती है। तो nabhi me tel डालना एक प्रकार से बॉडी शरीर का शुद्धिकरण भी इसमें हो जाता है, बॉडी का शुद्धिकरण होता है, डिटॉक्सिफिकेशन होता है, बॉडी डिटॉक्स होना ऑटो मोड पर शुरू हो जाती है। तो नाभि में तेल अवश्य डालने का संकल्प आप सभी लोग लेंगे। और सबसे पहले दोस्तों मुझे फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके बताइए कि आज का ये ज्ञान आपको कैसा लगा और क्या आज से आप नाभि में तेल डालना शुरू करने वाले हैं। अगर हाँ तो चैट बॉक्स में सी लिख कर टाइप करो, सी फॉर कमिटमेंट, कि हम संकल्प ले रहे हैं कि आज से नाभि में तेल हम डालेंगे। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों को जरूर पहुंचा दीजिए, शेयर कर दीजिए, ताकि हम लोगों के जीवन को भी बदल सके। बहुत बहुत धन्यवाद, कोट कोट नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।